भाई प्यारे बच्चों, इसका मैंने एग्जाम्पल एक कराया था, तो बच्चे कह रहे हैं कि चलो सर ये वाला चैप्टर भी तुम्हें पढ़ा दो सारा, मज़ा आ जाएगा, आपके तरीके से पढ़ के मज़ा ही आ जाएगा, हमें तो सारा समझ में आ जाएगा। तो देखो जिसके समझ में आ भी नहीं रहा होगा ना वो आज आ जाएगा। The decorative block shown, decoration करिए, नया बनाने की कोशिश करिए, कुछ <laughs> दिमाग लगाया। Is made of two solid, दो सॉलिड लिए हैं, सॉलिड वो हैं अगर फेंक का मार दिया ना सिर में तो सिर फट जाएगा, उन्हें सॉलिड कहते हैं। कुछ a cube and a hemisphere, एक तो है क्यूब एंड ए हेमिस्फेयर। देखो भैया ये जिंदा दिख रहा है क्यूब, एक हेमिस्फेयर ले दिया। तो अब जैसे तुम्हारे दिमाग में यह आया ना क्यूब और हेमिस्फेयर, तो तुरंत इसके सारी फॉर्मूले तुम्हारे आंखों के सामने आ जाने चाहिए कि क्यूब का वॉल्यूम क्या होगा, एरिया क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया क्या होगा और कर्व्ड सरफेस एरिया। और आती है हेमिस्फेयर की बात, इसका भी सब कुछ सामने आ जाना चाहिए, वॉल्यूम, एरिया, ठीक है भैया। ये तो तुम्हारी छोटे बच्चों वाली चीज़ है। The base of the block, जो ब्लॉक का जो बॉक्स है ना भैया, वो ब्लॉक इज क्यूब। देखो ये कह रहा है कि ये जो टुकड़ा बनाया है इन्होंने, इसका बेस ये क्यूब है, बिल्कुल सही है, साफ दिख रहा है हमें, नीचे बेस है, नीचे क्यूब ही तो है। एज पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर एज है, तो दिमाग तो तुरंत क्या हो गया, हमारे दिमाग में बत्ती चली। मेंटोस ज़िंदगी क्या कह रही है कि total surface area of the cube, cube का सरफेस एरिया क्या हो गया, six into edge square. Edge है पाँच, छः, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस का डेढ़ सौ, one fifty one fifty centimetre square, ठीक है भैया। अब आती है बात कहाँ पे, क्या पूछा क्या है, fixed on the top has a diameter. अच्छा जो हेमिस्फेयर है ना, हेमिस्फेयर को फिक्स कर दिया, टॉप ऑफ द डायमीटर दो फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर का है इसका डायमीटर, इसके ऊपर फिक्स कर दिया इसे। तो find the T S C of the block, block का टोटल सरफेस एरिया बताओ। देखो सीधी सी बात है, इसमें सिचुएशन क्या है, देखो मेरे पास जो भी आइटम थे मैं उठा के लिया है, देखो ये हो गया क्यूब, ये ध्यान से देख लो इसे, क्यूब के ऊपर उन्होंने एक हेमिस्फेयर रख दिया, ये जैसे ये हेमिस्फेयर है, मुझे यही मिली थी कटोरी, यही ले आया मैं कंच की, टूट गई तो अम्मी फिर ले लेंगी मुझे, आड़े हाथों ले लेंगे, ठीक है। देखो ऐसा रख दिया मसला इसने, अब ये कैसा हो गई ये देखो, तो हमें क्या क्या दिख रहा है, हमें ये हिस्सा भी दिख रहा है, ये भी, ये भी, ये भी, कुल मिला के क्यूब का सिर्फ ऊपर वाला हिस्सा कितना ढक रहा है ये देखो तुम, सिर्फ ये वाला हिस्सा ढका हुआ है, क्यूब का ये वाला हिस्सा ढक रहा है जो इसके सर्कल बनना है, ये, ये देखो जो इसने कवर करा है ना वो हिस्सा ढक रहा है। तो कुल मिला के जो ढका हुआ हिस्सा है उसका एरिया ख़त्म कर देंगे बस। अबे भाई जो दिख रहा है वही तो बिक रहा है, आखिर दिखेगा तभी तो बिकेगा, जो दिख रहा है वही तो एरिया है। देखो अब जैसे मैं तुमसे कहता क्यूब का एरिया, तो क्यूब का एरिया तो ये हो गया वन फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। अब जो बंद है ये देखो, इसने ये वाला जो एरिया है, ये सर्कल वाला एरिया, ये तो छिप रहा है, दुबक गया, ये दुबक गया, तो इसका पहले एरिया निकाल लो। तो पहले तो इसकी डायमीटर देखो, इसने कह दिया कि इसका डायमीटर फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर है, ये रहा, लाल पेन कहाँ है भैया, इधर को आ जा जरा है, हिसाब कर ले। The diameter of the base of hemisphere, hemisphere का डायमीटर क्या है फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी हो गई भैया, आधी हो गई, इसमें तो कोई तोप चलाने वाली बात है नहीं। Therefore एरिया ऑफ बेस कितना हो गया उसका, area of circle is equals to pi R square is equals to बाईस बटा सात, आर कितनी two point one into two point one, क्या आ जाएगा भैया सात इक्कीस, तुम सोल्व करो ये कुछ आ जाएगा, ये तेरह पॉइंट छियासी के करीब आ जाएगा आई थिंक सो। ठीक है दोस्तों, ये कुछ तेरह पॉइंट छियासी के करीब आएगा। ठीक है, देयरफॉर अब मैंने तुमसे क्या कही, टोटल सरफेस एरिया जो दिख रहा है, देखो एक तो क्यूब का एरिया होगा, total surface area of block कैसे निकलेगा, total surface T S A surface area of block, block is equals to पहले तो area of cube, T S A of cube, cube का टोटल प्लस हेमिस्फेयर का लो, C S A of hemisphere, hemisphere, hemisphere का आ जाएगा ये, इसके ऊपर का ये, ये आ जाएगा, ये सारा एरिया, ये सारा, ये सब। ठीक है, अब घटाना किस चीज़ का है भैया, जो नीचे दुबक जिसने छिपा ली जौन सी चीज़, सर्कल वाला जो सर्कल बना के छिप गया, एरिया ऑफ सर्कल एक तरह से बेस ऑफ हेमिस्फेयर है, ये जो सर्कल का एरिया है बेस ही तो है हेमिस्फेयर का। ठीक है, तो लिख देना चाहिए यहाँ base of hemisphere, base of hemisphere, ये भी हाँ भाई बेस ऑफ हेमिस्फेयर। अब नो बताओ समझ में आ गया हो तो देखो कमेंट करो, अभी नहीं आया हो तो दोबारा समझा दूंगा, तुम्हें पता ही है मैं तुम्हारे लिए तो कर रहा हूँ सब कुछ, मैं तो सिर्फ तुम्हारे लिए करता हूँ। टोटल सरफेस ऑफ क्यूब का कितना हो गया 150 मैंने निकाल के रख रखा, प्लस हेमिस्फेयर का कितना निकाला, हेमिस्फेयर का सत्ताईस, सत्ताईस पॉइंट बहत्तर, और माइनस करेंगे सर्कल का, तो तुम्हारा जाके आंसर आएगा एक सौ तिरसठ पॉइंट छियासी सेंटीमीटर। अब एरिया है तो स्क्वायर आएगा। अब बताओ इसमें कोई तोप चलाने वाली बात थी या कुछ इतना ज़्यादा तगड़ा क्वेश्चन थोड़ी था ये। क्या करना था, इसका निकालना था, इसका निकालना था, इस वाले का हटाना था, तो जो दुबक रहा था, जो छिप रहा था। ठीक है, सारे चैप्टर मेरे से पढ़ने तो डिस्क्रिप्शन में लिंक हैगा, कमेंट चाहिए मुझे, अभी समझ में आया नहीं आया।